नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम चर्चा करेंगे कि 2020 मेष राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है। इससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी दबा दें। यदि हम बात करें मेष राशि वालों के लक के बारे में तो लक के लिए तो ये साल बहुत ही उत्तम रहने वाला है। यदि आपने किसी शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्ट कर रखा है तो उससे अवश्य ही आपको लाभ होगा और आपको अचानक से धन प्राप्ति के योग भी बनते हैं। लॉटरी खुल सकती है आपकी। बात करेंगे मेष राशि के विवाह के बारे में। यदि आप अविवाहित हैं तो आपके विवाह तय होने के पूर्ण रूप से योग बनते हैं। यदि आप विवाह संबंधी परेशानियाँ झेल रहे थे तो ये भी आपकी सुलझती हुई नज़र आ रही है। बात करेंगे व्यवसाय के बारे में। मेष राशि वालों के व्यवसाय के बारे में। व्यवसाय के लिए तो ये साल आपके लिए बहुत ही उत्तम है। ये साल आपको हर हर तरह की चीज़ों में उन्नति प्रदान करेगा। आप अगर यदि व्यवसाय शुरू कर रहे हैं तो ये साल व्यवसाय के लिए बहुत ही अच्छा है। और जो लोग व्यवसाय में प्रॉब्लम फेस कर रहे थे तो उनके लिए ये साल बहुत ही अच्छा है। आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होती हुई नज़र आ रही है। बात करेंगे मेष राशि के लव के बारे में, प्रेम संबंध के बारे में। प्रेम संबंध के लिए ये साल बहुत अच्छा है। यदि आपका कोई पार्टनर आपको छोड़ के चला गया था तो हो सकता है कि वो आपकी लाइफ में दोबारा वापस आ जाए। और यदि आप प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो ये साल बहुत ही अच्छा है। प्रेम विवाह होने के पूर्ण रूप से योग बनते हैं। मेष राशि वालों के नवम भाव में बृहस्पति महाराज अपनी राशि के अपने घर में बैठे हैं। ये साल आपको तीर्थ यात्राओं से भरपूर मिलेगा, यानी कि आप इस साल तीर्थ यात्राएँ काफ़ी करेंगे। गुरुजनों का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होगा। मेष राशि वालों के लिए ये साल बहुत ही उत्तम है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।